हेलो फ्रेंड्स, आप सबके फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताएंगे कि e shram card kaise banate हैं। हालांकि इस टॉपिक के ऊपर हमने दो महीना पहले एक वीडियो बनाए हुए जिसमें e shram card को स्टेप बाय स्टेप बना के दिखाए हुए, लेकिन दो महीने के बीच में e shram card के वेबसाइट के ऊपर बहुत सारा अपडेट आया हुआ है, जिसके वजह से लोगों को बनाने में काफ़ी दिक्कत आ रहा है। लोग कमेंट करके बोल रहे हैं कि फाइनल सबमिट नहीं हो रहा है, फ़ोटो नहीं आ रहा है, ये सब प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो हम सोचे क्यों ना इस टॉपिक के ऊपर फिर से एक वीडियो बनाया जाए जिसमें मोबाइल की स्क्रीन पे ले जाके और स्टेप बाय स्टेप फिर से नए तरीके से e shram card को बना के दिखाया जाए, जिसमें फ़ोटो भी आएगा और फाइनल सबमिट भी होगा और e shram card बना के फाइनल दिखाना भी। तो सारा चीज़ आपको अभी बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग, नॉलेजेबल होने वाला है, इसलिए प्लीज़ पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा e shram card बन गया है और फ़ोटो भी आया हुआ है और इसके साथ में पूरा डिटेल्स भी आया हुआ है। आपको इस वीडियो को पूरा अंत तक स्टेप बाय स्टेप देखना है ताकि जिस तरीके से हम बने उस तरीके से आपका भी e shram card बन जाए। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और सामने के ही सर्च बार पे टाइप करेंगे e shram dot G O V dot in. Type करके सर्च करेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। और थोड़ा सा ही आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है तो हमें पहला ही ऑप्शन मिल जाता है रजिस्टर ऑन ई श्रम। अगर आपको नया e shram card बनवाना है तो भी आपको इसी पे क्लिक करना है, और अगर आपका पहले से बना हुआ है उसमें कुछ सुधार करना है, अपडेट करना है, तो भी आपको इसी पे क्लिक करना है। तो दोस्तों, यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया जो कि नया रजिस्ट्रेशन करते समय आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। इसके साथ ही साथ आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और वो मोबाइल चालू होना चाहिए, क्योंकि रजिस्ट्रेशन करते समय ओटीपी जाएगा जिसको सबमिट करना पड़ेगा। इसके साथ ही साथ आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और आपका एज सोलह साल से उनसठ साल के बीच में होना चाहिए। तो अगर आप इन सब क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तभी आपका e shram card बन पाएगा। तो e shram card बनाने के लिए सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और सेल्फ रजिस्ट्रेशन का एक सेक्शन मिल जाएगा। इसमें सबसे पहले आपको अपने आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को इंटर करना है इस बॉक्स में। उसके नीचे कैप्चा डालना है जो कि यहाँ पे शो हो रहा है, और उसके नीचे दो सवाल पूछा जा रहा है और दोनों में सिंपली से केवल नो नो टिक कर देना है और इसके बाद सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करना है।
तो आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा, जिसको यहाँ पे सबमिट करना है। अब यहाँ पे आधार नंबर को इंटर करना है और I agree के बॉक्स पे टिक कर देना है और सबमिट वाले बटन पे क्लिक करके सबमिट कर देना है। फिर से आपके आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा, जिसको यहाँ पे इंटर करना है और वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक करना है। और अब दोस्तों यहाँ पे आपके आधार कार्ड का वैलिडेशन हो चुका है। इसका मतलब आधार कार्ड का पूरा डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है तो देखिए यहाँ पे पूरा आधार कार्ड का डिटेल्स आ चुका है, सब कुछ आ गया है। सिंपली से आपको continue to enter other details पे क्लिक कर देना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ गया, इसमें भी सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है तो यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर शो हो रहा है, एक इमरजेंसी मोबाइल नंबर को इंटर कर देना है। उसके नीचे एक ईमेल आईडी को इंटर कर दीजिएगा। उसके बाद मैरिटल स्टेटस को चूज कर लेना है कि शादी हुआ है या फिर नहीं, नेवर मैरिड मतलब शादीशुदा नहीं है। उसके नीचे में फादर नेम इंटर करना है और फिर सोशल कैटेगरी चूज कर लेना है कि कौन सा कास्ट कैटेगरी है, तो ये ओबीसी है तो ओबीसी चूज कर लेना है। अब सोशल कैटेगरी सर्टिफिकेट, आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है तो अपलोड कीजिएगा, अगर नहीं करना है तो छोड़ दीजिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। आपको सिंपली से स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और यहाँ से आपको अपना ब्लड ग्रुप चूज कर लेना है। अगर आपको पता है ब्लड ग्रुप तो सिलेक्ट कर लीजिएगा, अगर नहीं पता है तो छोड़ दीजिएगा, कोई ज़रूरी नहीं है। अब उसके नीचे है डिफरेंटली एबल्ड, अगर आप किसी भी तरीके से विकलांग है तो यस पे क्लिक कीजिएगा और उसका सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा, क्योंकि विकलांग है तो प्रमाण देना पड़ेगा कि हाँ हम विकलांग हैं। अगर विकलांग नहीं है तो सिंपली से नो पे क्लिक करके आपको आगे बढ़ते जाना है। उसके नीचे आएंगे तो आपको नॉमिनी का डिटेल्स देना होगा, जिसमें सबसे पहले नॉमिनी का नाम लिखना है, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ लिखना है और फिर जेंडर सेलेक्ट करना है। और फिर नॉमिनी से रिलेशन चूज कर लेना है कि किसको आप नॉमिनी बना रहे हैं, अपने मम्मी को बना रहे हैं या फिर पापा को बना रहे हैं, भाई को, बहन को, या फिर किसको बना रहे हैं, उसका रिलेशन यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो ये सब डिटेल्स भरने के बाद सिंपली से आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों प्रोसेस तीसरा स्टेप में आ चुका है। इसमें आपको एड्रेस फिलअप करना है। सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है अपने स्टेट को। तो यहाँ से बिहार सिलेक्ट कर लिए। आप पे अपना करेंट एड्रेस देना है, मतलब आप अभी जहाँ पे रह रहे हैं, तो वो शहरी क्षेत्र है या फिर ग्रामीण क्षेत्र है। तो अगर ग्रामीण क्षेत्र है तो रूरल पे क्लिक कीजिएगा, अगर शहरी है तो अर्बन पे क्लिक कीजिएगा और अपने पूरे एड्रेस को यहाँ पे फिलअप कीजिएगा।
स्टेइंग एट करेंट लोकेशन, मतलब आप जो ऊपर में एड्रेस डाले हैं यहाँ पे कितने दिनों से रह रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप एक साल से कम समय से रह रहे हैं तो सबसे ऊपर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा, और एक साल से दो साल के बीच हो गया तो दूसरे वाले, दो साल तीन साल के बीच में आप अपने हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा कितने सालों से उस एड्रेस पे रह रहे हैं। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली से आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे हमारा प्रोसेस चौथा स्टेप में आ चुका है, जो कि है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, कि मतलब आप कितने पढ़े लिखे हैं। तो उसका डिटेल्स डालने के लिए सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आप कितने पढ़े लिखे हैं। सबसे पहला ही ऑप्शन मिलता है नॉट लिटरेट, मतलब बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं है। दूसरा लिटरेट विदाउट फॉर्मल स्कूलिंग, पढ़े लिखे हैं पर मेरा स्कूलिंग कोई भी सर्टिफिकेट ऐसा कुछ नहीं है मेरे पास। बिलो प्राइमरी मतलब पाँचवीं से कम पढ़े लिखे हैं, प्राइमरी पाँचवीं तक पढ़े हैं, मिडिल मतलब आठवीं तक पढ़े हैं, सेकेंडरी टेंथ तक, हायर सेकेंडरी मतलब ट्वेल्थ तक। और ट्वेल्थ करने के बाद डिप्लोमा का सर्टिफिकेट कोई किए हुए हैं, कोर्स किए हैं, तब इसको सिलेक्ट कीजिएगा। ग्रेजुएट मतलब ग्रेजुएशन किए हुए हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन, टेक्निकल डिग्री कुछ लिए हुए, तो ये अपने हिसाब से देख लीजिएगा। इसके बाद तो हायर एजुकेशन में आ जाता है, यहाँ पे हायर सेकेंडरी। उसके नीचे में आपको एक सर्टिफिकेट लगाना होगा स्कूल का। अगर आप लगाना चाहते हैं तो ही लगाइएगा, नहीं चाहते हैं तो छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और नीचे में आपको अपना मंथली इनकम स्लैब सेलेक्ट कर लेना है कि आप कितने कमाते हैं, दस हज़ार या फिर दस हज़ार से कम कमाते हैं, दस हज़ार एक रुपये से पंद्रह हज़ार के बीच में कमाते हैं या फिर पंद्रह हज़ार एक रुपये से अठारह हज़ार के बीच में कमाते हैं। तो इस तरीके से स्लैब बनाया गया है, आप जितना भी कमाते हैं उसके हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। और नीचे में फिर इनकम का सर्टिफिकेट देना चाहते हैं तो दे दीजिएगा, नहीं देना चाहते हैं तो छोड़ दीजिएगा, कोई ज़रूरी वाली बात नहीं है। और फिर सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे प्रोसेस पाँचवें स्टेप में आ चुका है, जो कि है ऑक्यूपेशन एंड स्किल्स, मतलब आपके अंदर में क्या स्किल्स है और आपका पेशा क्या है। तो अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना प्राइमरी ऑक्यूपेशन डालना है। तो अगर आप किसान हैं तो यहाँ पे अगर फार्मर टाइप करेंगे तो देखिए यहाँ पे खेत में खेती करने का कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पे डेयरी फार्मिंग है, फार्मर पोल्ट्री ब्रीडिंग का है और बी फार्मर है, मतलब खेत में खेती करने वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर फार्मिंग भी यहाँ टाइप करेंगे ना तो भी फार्मिंग में तो कुछ आ ही नहीं रहा है। तो सिंपली से आपको ये सब टाइप नहीं करना है, सिंपली से आपको क्रॉप लिखना है। तो यहाँ पे देख लीजिए कल्टीवेटर क्रॉप, मतलब खेत में खेती करने का ऑप्शन आ गया। तो सिंपली से आपको कल्टीवेटर क्रॉप वाले सेक्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सिंपली से आप केवल क्रॉप लिखेंगे तो आ जाएगा, उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा।
यहाँ पे देख लीजिए occupation family name, field crops and vegetable growers आ गया ये अपने आप। अब दोस्तों आपको अगला स्टेप में डालना है कि जो आपका ये खेती बाड़ी का काम है ये आप कितने दिनों से कर रहे हैं, तो आपको सिंपली से डाल देना है जितने दिनों से कर रहे हैं। तो ये 20 सालों से चलता आ रहा है, मतलब ये ख़ानदानी चलते आ रहा है, दादाजी वही किए, फिर पापा, फिर वही, तो आपको सिंपली से इंटर कर देना आपका जितना भी एज हो। इसके बाद है सेकेंडरी ऑक्यूपेशन, मतलब इसके साथ ही साथ अगर आप कुछ काम करते हैं तो उसको यहाँ पे डाल दीजिएगा। अगर आप डालना चाहते हैं तो ही डालिएगा, नहीं चाहते हैं तो छोड़ दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे रेड स्टार नहीं दिया है, मतलब मैंडेटरी नहीं किया, छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और आपको सिंपली से स्क्रॉल करके नीचे आना है और how did you acquire skills, मतलब आप ये स्किल खेती बाड़ी करने का कहाँ से सीखे हैं, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे देखिए received formal vocational technical training, मतलब ये खेती बाड़ी कहीं से जाके टेक्निकल ट्रेनिंग लिए हैं, तो ऊपर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा। Did not receive any vocational training, मतलब अगर आप कहीं जाके घर से ही सीखे हैं, खुद से ही सीखे हैं, तो नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे ना तो बहुत सारा ऑप्शन बढ़ जाएगा, जैसे कि सब स्किल्स यहाँ पे देख लीजिए, मतलब हेरिडिटरी है, मतलब हेरिडिटरी का मतलब होता है खानदानी, दादाजी से पापा में आया, फिर पापा से हम में आया, मतलब वो खानदानी चलते हुए आ रहा है, सब कोई खेती ही कर रहा है। और सेल्फ लर्निंग, आपने खुद से सीखा है तो सेल्फ लर्निंग चूज कीजिएगा। लर्निंग ऑन द जॉब, मतलब कहीं जॉब करते थे वहाँ से सीखे, या फिर अदर, तो मेरा हेरिडेटरी है, खानदानी चलते आ रहा है, तो इसको सेलेक्ट कर लेना है। और सबसे नीचे वाला ऑप्शन मिलता है स्किल्स टू बी अपग्रेडेड, मतलब अगर आप अपने स्किल्स को अपग्रेड करना चाहते हैं तो करने के लिए आप वोकेशनल ट्रेनिंग लेना चाहते हैं या फिर टेक्निकल ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, तो यहाँ से हम टेक्निकल वाले पे सिलेक्ट कर देते हैं। अब आपको सिंपली से सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे मेरा प्रोसेस सबसे लास्ट स्टेप में आ चुका है, जो कि है बैंक डिटेल्स। तो बैंक डिटेल्स को इंटर करने के लिए सिंपली से स्क्रॉल करके नीचे आना है और अपने अकाउंट डिटेल्स को भर देना है। यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है, फिर से अकाउंट नंबर को डाल के कंफर्म करना है, अकाउंट होल्डर का नाम डालना है और यहाँ पे आपको अपने बैंक अकाउंट के आईएफएससी कोड को डालना है और बैंक का नाम डालना है। पंजाब बैंक है, स्टेट है, आईसीआईसीआई, जो भी बैंक है, बैंक का नाम डाल देना है और ब्रांच का नेम, मतलब वो कहाँ पे बैंक है। और उसके बाद सिंपली से आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करके सेव कर देना है। तो दोस्तों बैंक अकाउंट को लिंक करने के बाद आपका पूरा के पूरा एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। इसमें आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और एक एक डिटेल्स को चेक कर लेना है, कहीं कुछ गलती तो नहीं है। स्क्रॉल करते जाएंगे तो सारा डिटेल्स आते चल जाएगा, जो जो यहाँ पे फिलअप किए हैं सारा को एक बार क्रॉस चेक कर लेना है। अगर सब चीज़ सही होगा तब आपको यहाँ पे टिक कर देना है और सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि सारा चीज़ को आप सही तरीके से चेक कर लिए होंगे तभी यहाँ पे सबमिट कीजिएगा।
अब दोस्तों सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है तो यहाँ पे देख सकते हैं कि e shram card बन के आ चुका है। यहाँ पे फ़ोटो भी आया हुआ है और सारा के सारा डिटेल्स भी आया हुआ है। बहुत लोग बना रहे हैं और बनाने के बाद उनका फ़ोटो नहीं आ रहा है या फिर यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो सब नहीं आ रहा है, बहुत सारे गलती हो रहे हैं। तो देखिए आपके सामने लाइव हमने बनाए हैं, फ़ोटो भी आया और सारा डिटेल्स भी आया। सिंपली से इसको डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड UAN card का बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों आप खुद से बनाइए, अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसका रिप्लाई हम ज़रूर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए चलते मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।